Gujrat में patidar नेता hardik patel ने एक बयान देकर सनसनी फैला दी है। आपको बता दें, hardik patel ने कहा है कि चुनाव आयोग के पहले चरण के परीक्षण में पैंतीस सौ से ज्यादा वी वी पी ए टी मशीनें असफल रही हैं। इतना ही नहीं, उन्होंने भाजपा पर आरोप लगाते हुए कहा है कि सत्ताधारी भाजपा आगामी gujrat चुनावों में धोखाधड़ी करेगी। जानकारी के मुताबिक पटेल ने एक ट्वीट में कहा कि चुनाव आयोग के पहले चरण के परीक्षण में पैंतीस सौ वी वी पी ए टी मशीनें असफल रही हैं और मैं भरोसे के साथ कह सकता हूं कि भाजपा gujrat चुनावों में धोखाधड़ी करेगी। चुनाव आयोग ने उनतीस नवंबर को कहा था कि वह gujrat के सभी पचास हजार एक सौ अट्ठाईस मतदान केंद्र पर voter verified paper audit trail यानी वी वी पी ए टी के साथ इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनें ई वी एम का इस्तेमाल करेगा। जाहिर है कि gujrat की एक सौ बयासी विधानसभा सीटों पर नौ और चौदह दिसंबर को मतदान होगा। चुनाव के नतीजे अठारह दिसंबर को जारी किए जाएंगे, तभी तय हो पाएगा कि gujrat की जनता ने किस पार्टी को चुना है। S P N nine news room की रिपोर्ट।